आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी है कोई भी Samsung का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन को बंद करना चाहते हैं, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र के नोटिफिकेशन अगर आपके पास बार-बार आते हैं तो आप उन्हें कैसे बंद कर सकते हैं या फिर किसी भी ऐप के नोटिफिकेशन आप कैसे बंद कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए आप सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस का। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं। सर्च सेटिंग्स पर क्लिक करिए और यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए नोटिफिकेशंस। उसके बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन सेटिंग्स में जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्रीफ नोटिफिकेशन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर ये सेलेक्ट नहीं है तो वैसे ये डिफ़ॉल्ट आपका सेलेक्ट होगा। तो यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आपको मिलेगा एक मोर ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। यहाँ पर आप जिस भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट करिए। जैसे कि यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र के नोटिफिकेशन बंद करने वाले हैं, तो नीचे जाके यहाँ पर आपको मिलेगा इस तरह से क्रोम, या फिर जिस भी एप्लीकेशन के आप नोटिफिकेशन ऑफ़ करना चाहते हैं उसके नाम पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा शो नोटिफिकेशंस। यहाँ पर अगर आपका ये ऑन है तो आप इसे बंद कर दीजिए इस तरह से, और यहाँ पर इस एप्लीकेशन से आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। तो इस तरह से आप किसी भी ऐप के नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं किसी भी Samsung के फ़ोन में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।